हाय गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ control A to Z shortcut key का यूज़। आप इन shortcut key का यूज़ करके घंटों के काम को मिनटों में कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको सीखना होगा। अब चलिए एक एक करके हम आपको इनका यूज़ बताते हैं। सबसे फर्स्ट है कंट्रोल प्लस ए। ये यूज़ होता है सिलेक्ट ऑल। किसी भी टेक्स्ट को सिलेक्ट ऑल कर देगा उस पेज में, चाहे आप कितना भी लिख के रखे हो। फिर है कंट्रोल प्लस बी, इसका यूज़ होता है बोल्ड के लिए। ये टेक्स्ट को हल्का मोटा कर देता है। जब आप कोई भी हेडिंग देते हैं तो उसे हम बोल्ड करते हैं, उसके बाद उसका डेफिनेशन वगैरह लिखते हैं ताकि हमारा कंटेंट थोड़ा डिफरेंट दिखे, अच्छा दिखे। फिर है कंट्रोल प्लस सी, कॉपी के लिए यूज़ होता है, लेकिन ये कभी सिंगल यूज़ नहीं होता है। इसके साथ में हम यूज़ करते हैं कंट्रोल प्लस भी, मतलब पेस्ट का, कॉपी पेस्ट। फिर है control plus D, font style का डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। यहाँ से आप फॉन्ट स्टाइल चेंज कर सकते हैं, उसका साइज चेंज कर सकते हैं, जो जो करना चाहते हैं आप कंट्रोल प्लस डी का यूज़ करके कर सकते हैं। फिर है control plus E, align to the centre. जो भी आप पैराग्राफ लिख के रखेंगे वो सेंटर में आ जाएगा सिलेक्ट करके, जैसे ही आप कंट्रोल ई को प्रेस करेंगे। लेकिन इन सभी काम के लिए आपको पहले सिलेक्ट करना पड़ेगा। फिर है हमारा कंट्रोल प्लस एफ, इसका यूज़ होता है फाइंड द टेक्स्ट. किसी भी टेक्स्ट को फाइंड करने के लिए आप कंट्रोल एफ का यूज़ करके कर सकते हैं। Control plus G, go to, ये आप एक पेज से दूसरे पेज में जाने के लिए या एक लाइन से दूसरे लाइन में जाने के लिए हम गो टू का यूज़ करते हैं। फिर है कंट्रोल प्लस एच, ये यूज़ होता है रिप्लेस के लिए। सपोज आपने जमशेदपुर लिखा है, अब आप उसे चेंज करना चाहते हैं झारखंड में, तो आप क्या करेंगे, पहले फाइंड करेंगे और रिप्लेस के जगह पे झारखंड लिख देंगे और रिप्लेस ऑल करेंगे, तो उस पेज में जहाँ जहाँ जमशेदपुर रहेगा वो झारखंड में बन जाएगा। फाइंड, गो टू, रिप्लेस, ये आपको तीनों एक ही डायलॉग बॉक्स में मिल जाएंगे, लेकिन तीनों का shortcut key अलग है। कोई भी प्रेस करेंगे तीनों चीज़ आप एक ही जगह से कर सकते हैं। फिर है हमारा कंट्रोल प्लस आई, ये यूज़ होता है इटैलिक के लिए। इसका मतलब हल्का टेक्स्ट इस तरह से तिरछा हो जाता है। कंट्रोल प्लस जे जस्टिफाई के लिए यूज़ होता है कंट्रोल जे। जैसे कि आपने एक पैराग्राफ लिखा है, एक लाइन यहाँ से, एक लाइन यहाँ है, एक लाइन यहाँ है। अगर आप जैसे ही सिलेक्ट करके कंट्रोल जे प्रेस करेंगे तो ये क्या होगा, जस्टिफाई हो जाएगा, तीनों लाइन एकदम बराबर हो जाएगा। इस तरह का आपका पैराग्राफ बहुत अच्छा सुंदर दिखेगा, आप जरूर इसका यूज़ कीजिएगा। फिर है कंट्रोल प्लस के, हाइपर लिंक के लिए कंट्रोल के यूज़ होता है। किसी भी पर्टिकुलर वर्ड से कोई फाइल, कोई लिंक को अगर आप अटैच करना चाहते हैं तो यूज़ कीजिए कंट्रोल के।
Control L, align your content to the left. जैसे हमने देखा सेंटर, तो ये क्या करेगा, उस कंटेंट को लेफ्ट साइड से अलाइन कर देगा। Control plus M, paragraph indent. Paragraph indent का मतलब ये होता है कि जैसे कि अगर आप किसी भी पैराग्राफ के आगे कोई इमेज वगैरह ऐड करना चाहते हैं तो आप कंट्रोल एम का यूज़ करके कर सकते हैं। ये सबसे ज़्यादा आपको देखने मिलेगा न्यूज़पेपर में। जैसे आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो इस साइड पे क्या होता है, एक इमेज लगा रहता है, यहाँ से पैराग्राफ लिखा रहता है, फिर यहाँ से लाइन स्टार्ट होता है। तो ये बेसिकली कंट्रोल एम से ही होता है। फिर है हमारा control plus N, open new page. अगर आप किसी भी फाइल पे काम कर रहे हो, Word, Excel, PowerPoint, control N press करेंगे तो उसका एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। हमारा अगला shortcut key है कंट्रोल प्लस ओ। इसका यूज होता है ओपन फाइल। सपोज आपने कोई फाइल ऑलरेडी बना के रखी है, आप उसे ओपन करना चाहते हैं तो प्रेस कीजिए कंट्रोल प्लस ओ, आप उसे इजीली ओपन कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस पी, ये यूज होता है प्रिंट के लिए। आपके सामने आएगा प्रिंट का डायलॉग बॉक्स, वहाँ पे आप पेज सेटअप कर लीजिए, कितना पेज चाहिए, कितना साइज चाहिए, किस पेज में चाहिए, और उसके बाद आपका प्रिंट हो जाएगा। फिर है control plus Q, clear the indent paragraph. अब मतलब जो हमने कंट्रोल एम से इंडेंट लाया था उसे क्लियर करने के लिए आपको प्रेस करना होगा कंट्रोल प्लस क्यू। फिर है control plus R, align your content right side. मतलब जो आपने लेफ्ट साइड में या सेंटर में लिख के रखा है, अगर आप उसे राइट में करना चाहते हैं तो प्रेस करना होगा आपको क्या, control plus R. Control plus S, ये यूज़ होता है सेव के लिए, मतलब कोई भी फाइल को सेव करने के लिए हम कंट्रोल एस का यूज़ करते हैं। फिर है control plus T, hanging indent. इसका मतलब ये होता है कि एक लाइन तो आपका जैसे यहाँ से लिखिए तो यहीं से रहेगा, सेकेंड लाइन से ये टेक्स्ट इस तरह से हटने लगेगा और यहाँ पे आप इमेज वगैरह जो भी ऐड करना चाहते हैं कर लीजिए। ये भी आपको ये न्यूज़पेपर में ही देखने को मिलेगा। फिर है हमारा कंट्रोल प्लस यू, अंडरलाइन. किसी भी टेक्स्ट के नीचे इस तरह का अंडरलाइन लाने के लिए आपको प्रेस करना होगा क्या, control plus U. Control plus W, close document. किसी भी डॉक्यूमेंट को क्लोज करने के लिए हम प्रेस करते हैं control W. Control X, cut के लिए यूज होता है, लेकिन ये भी कभी सिंगल यूज नहीं होता है, इसके साथ में भी आपको यूज करना रहता है कंट्रोल प्लस भी पेस्ट का।
अब एक चीज़ समझ लीजिए, कॉपी और पेस्ट में और कट पेस्ट में क्या डिफरेंस होता है। कॉपी पेस्ट में ये होता है कि आप किसी भी चीज़ को कॉपी करके पेस्ट करेंगे तो ये यहाँ पे तो रहेगा, लेकिन यहाँ पेस्ट करेंगे तो यहाँ पे भी जाते रहेगा जब तक आप पेस्ट पेस्ट करेंगे। लेकिन जब बात करें कट और पेस्ट का तो क्या होता है, यहाँ से आप जैसे ही कट करेंगे यहाँ पेस्ट कीजिए, पेस्ट करते रहिए, यहाँ तो आते रहेगा, लेकिन ये वाला चीज़ यहाँ से हमेशा के लिए हट जाता है। यही है डिफरेंस कॉपी पेस्ट और कट पेस्ट में। फिर है हमारा कंट्रोल प्लस वाई, रीडू को रीडू इसे कहते हैं, रीडू इसके लिए यूज होता है। फिर है कंट्रोल प्लस जेड, अंडू के लिए यूज होता है। ये दोनों भी साथ में यूज होते हैं। अब समझिए, आपने कुछ लिखा और वो डिलीट हो गया तो आप तुरंत प्रेस कीजिए कंट्रोल प्लस जेड तो वो आ जाएगा। तो क्या कहेंगे उसे, बैकवर्ड एक्शन। अब जो आ गया है आप चाहते हैं फिर से डिलीट हो जाए तो आप प्रेस कर दीजिए कंट्रोल प्लस वाई, तो क्या होगा, फॉरवर्ड एक्शन हो जाएगा। आप इसका प्रैक्टिकल जरूर कीजिएगा। अगर आप कुछ भी लिखते हैं, डेटा एंट्री का भी काम करते हैं, तो इन shortcut key का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। आप इनका यूज़ करके अपने टाइम को सेव कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।